कौन हो तुम लोग बोलो ना छोड़ो मुझे छोड़ूंगा नहीं तुम लोग को छोड़ो मुझे हाथ दिखा कर कौन है तो जास्ती बात मत कर बात सुन मेरी कल तक अगर पैसे नहीं आए ना बेटा तो हमें रिश्या के लिए बंद करवा देंगे यह चान को चार रहें तुमको यह दूसर प्लान मत रख लेना एक मिनिट स्टॉप अरे क्या हो गया हो गार्या देखाना जगड़ा हो रहा है इस्टॉप हमें क्या लेना देना है अईश्व चुप-चाप चलो अरे आईश्यू आना तुनिया भर की टैंजन इसी को है माइलोट बीच सड़क पर गाड़ी के साथ तोड़ फोड़ करने की वज़ा है कि जो नागा अल्याज नागराच पर केस किया है उसे वापस ले लीजिए वर्दा आपके बेटी जो है ना क्या नाम है उसका लक्षमी नैशनल कॉलेज फस्ट यह डिग्री केस वापस नहीं लिया तो आपकी बेटी कुमारी लक्षमी श्रीमती लक्षमी बन जाएगी इतना ही नहीं होश्यारी की तो गर्भती भी बन जाएगी मैंने तुझे बोला था ना देखो वही मवाली जगडा कर रहा है तू आ मेरे साथ जोड़ यार आईशू तो यहीं खड़ी रहे मैं ही जाती हूं केस आपको और भी मिल जाएंगे पर बेटी कहां से लाओ गये सर आये साहर हम धाने चलते हैं एक एड़ोकिट क्या होता है हम इन्हें दिखाएंगे चलिए साथ देने वाले जन्ना तक नहीं जाते शम्शान में मिट्टी डालके निकल जाते हैं इडियट आप बिल्कुल फिक मत कीजिए सर मेरे साथ चलिए धानी चलते हैं बेटा तुम हालो हां हां बोलो हां ठीक है ठीक है सारे नौ बजी का डिपार्चर है कि दो घंटे पहले पहुंचना होगा क्या कहां हां मैंने सबको बता दिया है कि यह यह था प्रिश को पगड़ साले का पाद नहीं पाए पाद इसको पाद़ साले का डाड़ी आओ बेटा आओ बैठो डाड़ी उस बच्चे को कितनी तकलीफ हो रही होगी उसे कुछ नहीं होगा ना अरे कुछ भी नहीं होगा बेटा तुम परिशान मत हो कहां गया तू नौकरी के लिए रट लगाई रखेगा तो मैं क्या करूँगा आज के जमाने में नौकरी मिलना आसान बात है क्या जहां देखो सब 10,000 BCR की घूस मांगते हैं तू अपना ही लड़का है देखता हूँ क्या हो सकता है पापा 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 कोई मुझे मानना चाहता है पापा पता नहीं कौन है पापा अभी गोपाल पार्क बेस्मेंट में हूँ पापा पाकड उसको बागना ना पाइब पैसे पड़ी सर बचलो सर सर प्लीज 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 बचलो सर बचलो सर कि अपम उज्शें मांडा देंगे कि आप हुआ है अहु करaser कर अει कर सकीman कर सकी कि वुँ कर दो, कि आमकों पे याल है! कर दो! कर दो, कि एर रत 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 कि एर्ट आप्हाई! कि एर्टी बसे फेत कि एर देन बसंद ए बसंद तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं न है फूंते फूंते मुझे भाई बसंद ठीक्छा के भाई हाँ मैं पूले भाई हाँ भाई वाई ओटे गैंग भाई अरे हम क्या उन्हें मारेंगे भाई हमारे आने से पहले ही किसी ने उन्हें ऐसा धोया है भाई कि एक मैने तक उठी नहीं पाएंगे भाई उस बच्चे का कितना खून बह गया उसकी मामेचारी दिल की मरीज है कुछ उचनीच हो चाए तो देखो एशू नथिंग विल हैपन एवरिटिंग विल ओल्राइट ओके नथिंग इस ओके सॉरी आम सॉरी देखो तुमारी फ्राइट का वक्त हो चुका है अब जल्दी करो डैडी उस बच्चे को चोट लगी है उसका हिलाज करवा के सॉरी तो बोलना पड़ेगा ना उसके लिए हम है न बेटा तुम्हें निकलना चाहिए नहीं उससे होश आने के बाद ही मैं जाओंगी देखो एशू बच्चों की तरह जिद मत करो उस बच्चे को कल होश तो क्या तुम यहीं पर रहोगी बिलकुल यहीं रहूंगी उस बच्चे की जान से मेरा फॉरेंट ट्रिप ज्यादा जरूरी है क्या मैं यहीं रहूंगी ड़ाइडी पिछले मैंने पूछा तो कहा इस महीं नहाओ अभी पूच रहा हूं तो कह रहे हो अगले माहीं नहीं यह इसी बार का नहीं हर बार का तुम्हारा नाटक है मैं क्या तुम लोगों को बेव कुछ दिखता हूँ किराया नहीं दे सकते हो तो चुपचाप घर खाली करके निकल जाओ मुंबई में पार्क और बस्टाप की कमी नहीं है अंदर कोई है यह सब मर गए कोई जवाब को नहीं दे रहा है अंदर क्या बेशर्मों की तरह बैठे हो पता नहीं किन से पारा पड़ा है भिकमंगे कही के उनकी तरफ द्यान मत दे तो चुपचाप खाना खाले बेटा क्रि जब तुम्हें सिंदूर नहीं दे सेगा वो हमें क्या देगा तो क्या मुझ देख रहे है चल कॉलेज जा भाईया मुझे कॉलेज की फीज भरनी थी नहीं भर पाए तो कॉलेज से निकाल देंगे भाईया सब लोग मिलकर एक दिन जान ले लो मेरी बैया क्यों कहला आश बैटा कोलेज में किसी लड़की से च्छड़कानी करते हुए पकड़ा गया है वाई उस एरिया के इसी पी पैसे लेने से बना कर रहा है डिपार्टमेंट में कम से कम एक मर्त हो है अच्छी बात है यह क्या बोल रहा है सुन मेरी बात मर्दानगी का मतलब है औरतों को सुरक्षा देना जबदस्ती बच्चे पैदा करने नहीं पूरी बात सुन सीधे जाकर उसे सरेंडर करने को बोल अगर उसने बागने की जरावी कोशिश की ना पुलीस वालों से पहले मैं कुद दुलाई करूंगा उसकी बाई मदद कर सकते थे ना यह बाई बहलाई के लिए मदद सिर्फ अच्छों की बाई क्या है विश्वा बेटे को कॉन्वेंट में डालना है पचास जार का डोनेशन मांग रहे हैं उपर से माबाप को ग्रेजुएट भी होना चाहिए कैसा जमाना आ गया है डोनेशन फीस ट्यूशन साथ में माबापी पढ़ा लिखे होने चाहिए एक जमाने में गुरु दक्षिना लेकर पढ़ाते थे हम तब पढ़ नहीं पाए अब जब दक्षिना के बगएर कोई गुरु मिलता नहीं है तो हम पढ़ा नहीं पा रहे हैं है नागा हाँ तो उस प्रिंसिपल के पास चला जा और मेरा नाम लेकर पांच लाग रुपे लेकर ठीक है इसको पचास हजार दे और बाकी पैसा नातार्श्रम में भेज़े भाई वसंद को बचाने वाला आया है पैसे हैं इनके बेटे को बचाने के खाते ही है घर पर आये बिकारी को पैसे दिये जाते हैं नहीं चाहिए है रुको मेरे बेटे को बचाने का इनाम तो लेना ही होगा मैं होता तो अपनी जान दे देता चाते क्या हो मैं अपनी जान दे दूँ आप दे पाएंगे जानते हो कहा कड़े हो बाय के घर में शीव जीवाले शम्शान में भी ऐसे ही बोलता हूं मर्द हो इसलिए कृष्ण गोपाल न करने से पहले ही अकड़ क्या चाहते हो मुझसे पेड़ भरने के लिए एक नौकरी दे पाओगे देता हूं हाथ में चूड़ी पेना कर मर्द को औरत बना रहे हो यह मामूली चूड़ी नहीं है इसे तुम्हारे हाथ में देखकर सारा शहर तुम्हें सलाम ठोकेगा इतने लोग हैं मेरा क्या काम इन सब को देखता हूं तो उनमें मुझे उनहीं का चेहरा नजार आता है पर तुम्हें जब देखता हूं तो तुम्हारे चेहरे में खुद को ही देखता हूं तुम्हारी याँखों में छल नहीं है चेहरे पर धूखा नहीं है मेरे कपड़े दो देना मुझे काम पर जाना है ऐसी कौन सी बड़ी नौकरी है इससे अच्छा तो किसी मटन शॉप में काम पर लग जाना चाहिए था तुम चुप रहोगी क्या मैं क्यों चुप रहूं तुने मुझे पैदा किया या मैंने तुझे पैदा किया मुझे और द बताया इंस्पेक्टर ने मैं बात करता हूँ रुको बोला ना मैं बात करता हूँ कब है वो केस तुम लोग उसे डूड़ने की कोशिश मत करो मैं खुद बेल दिलवा दूगा सुनो पैसे दो इनको ठीक है बाई चलता हूँ भाई ठीक है क्रिश्णा अरे वो है ना जो दूद बेचता है ना रगू वो दादे रोला चुकरा हां बहुत बढ़िया है एक ही दिन में हमारे एरिया को समझ गया हो तुम हम जरा उससे बात करो यह इसलिए कह रहा हूँ कि म्यान में एक ही तलवार जानता हूँ कम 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 संभाल के आना बेटा बी केरफूल ओके कम कम अरे थोड़ा रोको तो बच्चे रोट क्रॉस कर रहे हैं दिखाई नहीं देता है चला हट जा इतने भी क्या जल्दी हुप है कांट यू वेट फॉर सम टाइम थेख भाई बैंट जी एंग्रेंजी जाड रही है नंबर प्लेट नोट करके पुलीस में कम्प्लेंड करूंगी पहुकना बन करो अपना काम करो जाओ गुरू आ गई पकाड उसको चलो चलो जल्दी चलो ना अंकल आप फोन रखिए डैडी अपना लैप्टॉप बंद कीजे लेकिन क्यों बेटा पहले मेरी बात सुनी आप लोग पता है आज क्या हुआ बेटा वो सडक चाप गुंडे फिर से फॉलो कर रहे थे क्या नो एक इडियट ने आज क्या किया पता है तुम ठीक से बताओगी तब पता चलेगा ना जब मैं रोड वॉलंटरी कर रही थी ना छोटे बच्चे स्कूल जाने के लिए ट्राफिक सिगनल क्रॉस कर रहे थे वो इडियट्स रैश ड्राइविंग करते हुए आ गए इडियट् था था ना वो तो पक्का मवाली लग रहा था फिर से किसी के बारे में बिना कुछ जाने कुछ भी बोलना घलत है ना हां पता नहीं उने क्या जल्दी रही होगी और वो जो ड्राइव कर रहा था था ना पक्का टपोरी था डाडी आ नो इट अरे इसे तो अब सभी लोग नजर आते हैं मैं सच के रही हूँ डाडी एशो आंटी हाई आज ओफिस कैसे आ गए घर पर बहुत बोर होता है ओफिस आओ तो तो तुम्हारे अंकल को बुरा लगता है मैंने सुचा बोर होने से अच्छा ओफिस आजाओ आपने बहुत अच्छा किया आप जानती आज क् वालंटियर कर रही थी ना यह तो सदक पर खड़ी थी एक तपोरी गाली डाइप करके वहां पर आया बच्छे वहां रोड क्रोस करें थे उसने जोर से हॉल दबाया तो तुम लोग बोलो ना चोड़ो मुझे यह चोड़ूंगा नहीं तुम लोग को चोड़ो मुझे हाथ कौन है तो जास्ती बात मत कर बात सुन मेरी कल तक अगर पैसे नहीं आए ना बेटा तो हमें इश्या के लिए बंद करवा देंगे अज शांबू सिनेमा जा रहा है तुम को यह दूसरा प्लान मत रख लेना एक मिनिट स्टॉप स्टॉप अरे क्या हो गया देखो ना जगड़ा हो रहा है स्टॉप हमें क्या लेना देना है आईश्यू चुप चाप चलो अरे आईश्यू आना तुनिया भर की टेंचन इसी को है कि माइलोट बीच सडक पर गाड़ी के साथ तोड़ फोड़ करने की वज़ा है कि जो नागा अल्याज नागराच पर केस किया है उसे बापस ले लीजिए वर्णा आपके बेटी जो है ना क्या नाम रहे उसका लक्षमी नैशनल कॉलेज फस्टियर डिग्री केस वापस नहीं लिया तो आपकी बेटी कुमारी लक्षमी श्रीमती लक्षमी बन जाएगी इतना ही नहीं होश्यारी की तो गर्भती भी बन जाएगी मैंने तुझे बोला था ना देखो वही मवाली वहां जगड़ा कर रहा है तू आ मेरे साथ आईशू छोड़ यार आईशू तो यहीं खड़ी रहे मैं ही जाती हूं केस आपको और भी मिल जाएंगे पर बेटी कहां से लाओ गये अधानी चलते हैं एक एडवोकेट क्या होता है हम इन्हें दिखाएंगे चलिए साथ देने वाले जन्नत तक नहीं जाते शम्षान में मिट्टी डालके निकल जाते हैं इडियट आप बिल्कुल फिक्र मत कीजिए सर मेरे साथ चलिए धानी चलते हैं बेटा तुम यहां से जाओ बेटा जब कार पत्थर पड़े उस गाड़ी का मालिक बिंग लॉयर वह खुद ही चुपचाप होहां खड़ा था तो तुम्हें क्या पड़ी है उसकी सब के सामने कहता है अपना काम कर दू मेरी बेज़ती कर दे रिलाक्स रिलाक्स किसी पागल ने अगर कुछ कह भ पूरी हो और फार गेट इट कमान खाते हैं मुझे भूख नहीं है गुस्सा अभी तक नहीं गया ठीक है तो फिर मैं भी यह नहीं खाऊंगा आप क्यों नहीं खाएंगे बेटी के बगार खाना खाने वाला कसाई नहीं हूं मैं इनसान हो बेटा डाड़ी आप खाना खा ल तू ही मेरी जान है मैं चला जाओंगा तो तुम्हारी देखाल कौन करेगा डाड़ी बेटी कितनी एमोशनल हो गई हो तुम हो गया चलो अब खाना खाते हैं हाँ कमान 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 चीर आप आइसक्रीम तो नहीं खाई ना और वह मवाली ना डैड़ी कहीं पर मिल गया ना मा उतारो अरे जाओंगे तो पाट लेगी इडियट कहीं के गुरू इसकी स्पीट देख करतो यह गवर्मेंट नहीं प्राइबेट कंडिडेट लगती है एई क्या मूल रहे गवर्मेंट की छोरी साइखी चलाते गवर्मेंट फैक्ट्री जाती है यह जा रही स्कूटी पे यह तो पक्का आइटी बीटी काम करती है इडियट दिखाई नहीं देता हौन बजा रहूं सुनाई नहीं सुनाई देता अजय डालूंगा तुझे उसने हॉर्न बजाया था तो तुम्हें उसे साइड देनी चाहिए थी अगर तुम उसे साइड दे देती तो वो लेफ्ट या राइट लेकर चला जाता तो मुझे उससे घबरा कर उसी को साइड देनी चाहिए थी है ना अरे यही ट्रैफिक रूल्स है वैसे भी अगर तुम घबरा जाती तो उसमें क्या घलत है यह क्या बोल रहे है डैडी मैं उन मवाली गुंडों से क्यों डरूँगी क्या कर सकते हैं बेटा आज के जमाने में भगवान से भी जादा यही लोग ताकतवर हैं हम बस अपना काम करते रहें इसी में भलाई हैं मैं ऐसा बिल्कुल नहीं मानती उस मवाली का तो कुछ करना ही पड़ेगा उससे तुमें क्या मिलेगा आइंदा मुझे परिशान नहीं कर पाएगा बस मैं उनसे दूर रहना होगा बेटा देखो बेटा अगर तुम उनकी कमप्लेण करोगी और वो लोग बदला लेने के लिए आगये तो तो क्या इसतरा घब राके हमें घर पे ही बैठे रहना होगा क्या करोगी, आज हम जीने सेलेक्ट कर रहे हैं, लेक्ट कर रहे हैं, आखिरकार जिनके तलवे चाट रहे हैं, वो भी यही लोग हैं, यही लोग हैं, कुछ नहीं किया जा सकता, कम ओन, लेट्स है स्टॉबरी, स्टॉबरी वाट, हाइस क्रीम, हाइस क्रीम बेटा, बेटा, अगर यह डिल पूरी हो गए ना तो लाइफ सेट है है ना सच है ना है कृष्णा मैं बस आदे घंडे में जागर आता हूं कि कहां से यहीं बगल में गर्मा गरम हरी मिर्च का भजिया मिलता है अभी जाकर लिया आता हूं यह खा तो रहा है ना खाना पेटू साला यह से क्यो कि बोलना कि दीदी को हॉस्पिटल में एड्मिट किया है दस अजार तो लगेगा सेंटिमेंटल सिनेमा की कहानी बता रहा है तो यह काम कर वैब में बैठकर नीट पी ले सारे दुख भूल जाएगा है अब कि डॉक्टर ने क्या बोला ऑप्रेशन तो करना ही पड़ेगा बाई से मांगना था ना एडवांस ले चुका हूं क्रिशना फेर से मांग सकता हूं क्या जेब में एक धेला नहीं है दिमाग काम ही नहीं कर रहा है हाई गाईज इस एपरिल 17 को हम रोड सेफटी अवेरनेस और नाइस करने वाले हैं आप सब कुस में ज़रूर शामिल होना होगा आप सब कुस में ज़रूर शामिल होना होगा I hope all of you will participate. Thank you very much. Thank you sir. It's okay. Daddy, कोई काम धंदा नहीं है क्या? जब देखो तब शादी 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 एक आइडिया देती हूँ आपको देख मैरेज ब्यूरो खोल लीजे मेरी तरह काही लड़कियों की शादी नहीं हुई सवाल अच्छा है मुझसे शादी करने वाला लड़का बहुत स्मार्ट हो यह ज़रूरी नहीं है जस्ट डिसेंट एंड रिस्पॉंसिबल इतना ही काफी है समझ गई और अगे और फिर सुबाटते ही बिना किसी एगो के मुझे एक बेड कॉफी बनाने वाला तुम्हारे कपड़ को इस्तरी करें एक्जाक्ली एक्जाक्ली कॉंग्राचुलेशन इस जनमें तुम्हारी श देखा ना वो मुझे ही फॉलो करते हुए है चल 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 कहा ले जारी क्लास है है एक्चली देखिए वो रोड सेफ्टी प्रोग्राम एप्रिल 17 को होना है तो जो के रीगल थेटर में जाके देखिए एक्चली गजनी के त्री शोज आप पार्टिसिपेट नहीं करेंगे त चल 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 अरे यह तो यहां भी आ गया है हलो कौन है अप हलो मिस्टर यह कौन है आप मैं आप से पूछेंदे अबने भाईया चेंदे बोला ना कि आप देखना अरजगा मुझे फॉर्व एक्सक्यूज मीं क्या वह लिगा क्या देख रही हो हमारे कॉलेज में मवाली ऑं मवाली कहां बोगदी में पेहन रखी है ना ही है और फिर भुख कुम लोग यहां क्यों आयो इस कॉलेज में क्या काम है लड़कियों को चेड़न पुलिस को बिला लूँगा हाँ क्या सोवज रखाए तुमने यहां पर आने की हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी अकल क्या गास चरने गई है तुम्हारी चलो निकलो यहां से कॉले जाहिए यह कोई गुंडागर्दी करने की जगा नहीं है आज तू देखना इसकी खेर नहीं च एशू हां इस तरह मर्दों के खेल सीखने के बजाए एक मर्द कोई क्यों ही अपना लेती हुम्हारी अब तू शादी कर ले यार एक तो डैडी मेरे पीछे पड़े हुए अब तू भी शुरू हो गई मेरी बात तो सुना एशू श्रीकान नाम का एक लड़का है बैंक में ऩांटी के रिष्ते में भी है एक है नहीं-चुरू हेत किया मैं उसकी बारे में बात करी थी हाँ वह भी तक तरह दिल से दिल कि ना वो अ ओเอट मेरे दिल में वह में डफो आयशू वह अभी भी तुम्हारे मन में बसा है इतना डिस्टपतो हमें सिक दो बेटा हो गया क्या अभी तो एक ही किताब मिली है और पिर पीन चाहिए एक घंटा हो गया है बेटा चलो चलते हैं नमस्ते सर आज आप यहां पर यह चलाया पिछली बार जब आया था तो एक बात बोली थी मैंने याद है बेटी शादी की बात लीजिए मेरा नाम यहां भी रेजिस्टर कर दिया ना इहां बेटी शादी मेरे डैडी कुछ भी बोले आप सीरियसली मत लीजेगा ठीक है अब दूसरा कोई काम नहीं मेरे लिए तो सबसे जादा इंपोर्टेंट काम है यह यह बेटा देखो बेटा जब चार-पांच लोगों से बात करो ना तभी अच्छा वर मिलेगा इसलिए लोगों से बात करनी पड़ती है ना अर बेटा इसलिए लोग तो यहां भी आ गया गया अरे बेटा क्या बात है मुझे पैन दीजिए अभी आ गया ना तु लेकिन आप ज़रा चुप रही है ना डाजी लेकिन बेटा क्या करें लड़की तु पागल हो गया तो तू मेरा पीछा क्यों कर रहा है मवाली अपना चेरा देखा है कौन तेरा पीछा कर गा निकल ए इ मैं नहीं जानता कि तुम कौन हो और तुम्हारा नाम क्या है तुम्हारा नाम क्या है प्रिष्ण गोपाल करेंगा सारे घटिय काम और बढ़ से भगवान का नाम शरम नहीं आती आपना मुझे अधर नहीं बहुता तुम स्लोफर से माफी मांगते जा रहें आपके यस अग्ली बात पीछा किया ना तो देखना क्या खुरूमी छोड़िये डाडी अरे क्यों ऐसा तो ब्याइब कर रही हो बेटा डाडी आप भी उस मवाली को सपोर्ट करने लगे मामेशा मेरा पीछा करता रहता है क्या सर क्या हो गया अब कुछ भी नहीं बेटा पताने कोई क्रिष्न गोपाल है हर रोज मेरी बेटी का पीछा करता है अरे आज तो यहां भी पहुँच गया सर रोज के बारे में तो नहीं जानता है मगर आज क्रिष्न गोपाल यहां पर मेरा आईडी कार्ट देने आया था सुन लिया बेटी इसलिए कहता हूं जीवन में सब्र रखना चाहिए मा आती हूं मा क्या लेकर आजल्दी चोड़ नहीं चाहिए तू भी तो एक औरत है सबसे प्यारों शांती से बात करते हैं वह ऐसी क्यों है किसके बात कर रहे वहीं जो रोज कूठी किया मा वही आच्छा तूने कुछ किया नहीं है ना तो चुपचाब जाके सोजा जब देखो चिलाता रहता है मुग क्या देखते हैं पढ़ाएकर मैंने उसे कुछ नहीं किया भावना यार जहां देखो मेरे रास्ते में आके मरती है जरा भी शरम नहीं है उस लड़की को पागा नूजो उसके बीचे जाओंगा वो देखने में सुन्दर है क्या दिखने में तो ठीक ठाक है उससे तुम पर बहुत गुस्षा है कुछ ज़्यादा ही है जहां प्यार होता है वहां कुस्षा होता है तुझे कैसे बता अब मा को रिखो तुम पर हमेशा गुस्षा करती है फिर भी तुम्हारे लिए अपनी जान दे देगी तु पढ़ाए कर वही तो कर रही थी amma, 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 amma कि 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 आ अफिस जाने के लिए देर हो रही है मिस्टर सिगनल मिल चुका है गारी निकालो दिखाई नहीं देता है क्या बच्चे रोड क्रास कर रहे हैं तर रुकिये सर क्रिष्णा तबियत बिगाड़ जाएगी बहुत हो गया चलो चार दिन से सेटिंग रहे हम लोग कॉस्ब्साले पता निंक्ट कर रहा है चोना कःहां जाएग इसे रोल से तो आता जाता है आया तो कुब के लेने को बराबर आता है भूल जाता किया और घंदा क्या धमकी कहें कि बजा दूगा साले ठोक दूगा तुझे अभी क्या रहे मुझे मारेगा तू मुझे को मारेगा क्या कैसी रही तुझे चोड़ दो क्रिश्णा पकड़ पकड़ छाले कुछ दूगाने उसे अभी को अच्छाले को देने इसको कहा चाएगा अभाई रूख क्रिश्णा अर्ण रूख क्यों गया आजा प्रूख साले को झाल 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 आई किष्णा वो बच्चे वो बच्चे क्या लगते हैं तुम्हारे बच्चों की मदद करने चले गए और हमारे काम बिगाड कर आगे तुम्हारे फिल्ड में अगर ऐसा करोगे और होश खो बैठोगे तो कहानी खातन। क्रिष्णा ए क्रिष्णा कुछ समझ रहे हो क्या समझे तुम्हारे आपने भी बोला ना पता नहीं मैंने क्या बोला इसने क्या सम्झा जाओ जाओ पहलो वो काम पूरा करो आप कि भाईया खाना खानी चलो तू खाले मैं बाद में खालूँगा भावना हुआ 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 है चीक से पढ़ाई करो भावना भाईया पढ़ाई बहुत जरूरी है तो पढ़ाई कर फीज में भरूँगा मैं तो पढ़ नहीं पाया अब नौकरी क्या करता हूं एक मवाली की लोगों की नजर में गुंडा राओडी है कि लोगों का कहना भी सच है मैंने इसा कौन सा अच्छा गाम किया जो भला इंसान कहला सकूं क्या तुम्हें काम पसंद नहीं भाईया तो छोड़ दो ना ये नौकरी जैसे भी कमाराओं जिन्दगी तो गट रही है ना और मा तो खुश है ना अगर तुम बदलना चाहोगी तो मा भी खुश होगी हाँ खाना खाले और तुम का लूंगा अच्छे से पढ़ाए कर ठीक है भी प्रश्ण क्रिश्ण क्रिश्ण क्या बात है अब क्रिश्ण का है माजी वो तो सुभाई कहीं चला गया है प्रश्ण कहां अब कहकर गया है भाई ने कुछ काम बताया है भाई ने कहाँ हम खुद अब भाई के पास जा रहें यह क्या बात है बच्चो कुछ नहीं माजी स्टी का कुछ प्रॉब्लम था है मेरी शुपकर मोटे चलते हैं माजी भावी एक बार तो हाँ बोल दीजिये भाई की जानटकी है भावी वाट भावी बोला चपल से चपल क्या चपल की दुकान खोल देंगे भावी तुम मेरा दिमाग खराब मत करो सर में दर्द आपको मेडिकल शॉप खोल देंगे भावी तु पागल हो गया गया तेरी यहां नहीं कामाने वाली महरबानी करो जो कर लो मेरा पीछा चोड़ अब प्लीस इस तरहां बात करो तुम्हें पता है छे महीने से तुम्हारे पीछे घूम रहा हूं तुम्हारे लिए तो यह लाइफ स्टाइल यह है इंगलिश भी बोल लेता हूं हार्ट बीट बढ रह अहल caval लाइफ्रेंड से पूछ के बताती हूं बॉयफ्रेंड काौन पर जा रहा है तू किस अरीयक है तू नहीं जानता कि लड़गी मेरी है एक्स्क्यूज मी इस ने मेरी अ़िए तू किष्ब किष्ब κάष चाफ़ेगा क्या कठ लेगा क्या कर लेगा तु में बोला ना चाबी बदीजीर बाद में लोग बात करес में खड़ी है तो नहीं को दिखाता है तू अभी मुझा और भाई खून चलो जल्दी कर चलो आज से खतम कर दूंगा जल्दी बाच चलो जल्दी चलो जल्दी लेज़ा हाथ पे चोट होगा अब हाँ आईस अईस वगरा आथ पे तो के एक्स्कूज मी, थांक यू मैं आपका पीछह नहीं कर था, मैं आपका पहले तो उसने मारा, फिर भी कृष्णा नहीं मारा, इक्जेक्टली लाइक दिस, इसी तरह ड्यारी, मेरा हाथ फकड़ लिया, एक ही फटका, देखो देखो इसी तरह, डैडी, मैं आपसे बात कर रही हूँ, आपको सुन भी नहीं रहे, मैं सिनेमा देख रहा हूँ, बेटा, क्या बोल रही थी मैं, हाँ, कराटे आता है, मुझे नहीं आता है, आपको नहीं डैडी, कृष्णा को, अब ये तो उसी से पूछना पड़ेगा, देखो ये सब आपके दार होगा, कौन हो तुम लोग, कहां घुसे आ रहे हो, कौन हो तुम लोग, क्या चाहिए तुम्हें, हाँ, कहां है तेरी वो बेटी, हाँ, कौन आया है डैडी, बता नहीं, कहां पर आया है बाई, तमीज से बात करो, काट के फेक दूँगा, वो जो हीरो बन कर यह तुम उसी से पूछ लो, ऐसा मारूगा ना, कि कान बंद हो जाएगा तेरा, अरे आश्यू, जानती हो तो बता दो बेटा, मुझे नहीं पता डाडी, मैं भी आजी पहली बार मिली हूं उससे, फोकट पर टाइम काइवेस्ट करते हो, गेन के चार एरिय है, चोकरों के वो लोगा तो उठा कर ले आएगे, चल, अकेली मिल तेरी बैंड पर जाते है, देखना तो जल्दी हमारे हाथ में आई थी, देखा ना बेटा, इसलिए कहता हूं, दोसनों के मामले में टांग नहीं घडाया करते, अब देखो कैसे कैसे लोग घर में घुसाते है, सौरी ड सब्सक्राइब करते हैं, क्रिश्णा यह क्या बोला यार, चार-पांच फंटर लोगो साथ लाकर रोब जमना चाहता है, तो मस बात समझ निकल, क्रिश्णा चुपकर, दो-चार बार रेजर मूँ पे घुमाऊंगा ना तो अकल आ जाएगी, आएगी, बात समय, आएगी, फक्रिश्णा पक्रिश्णा इसको आप अज़र करना चाहता है, बात समय, अज़र करें और अच्तर आएगी, अज़र करेंगा यह आएगी, प्लाणा निसको आप का फेट थो आजू अगले खागैंकilah! नगलेको भूले समकती याओ! जयाएई, को! जयाएई, को! जų मिले लोग बारे! जो फसा, को! जयाएई! हार! हुआ है... क्रिश्टा निकल यहां से निकल यहां से निकल यहां से बोलो ना क्रिश्टा करिश्टा क्रिश्टा चल निकल यहां से चल चल ती जाए रह शे जाए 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 क्रिश्ण क्रिश्ण करो जलती करो जलती चला है क्रिश्ण क्या आदमी है रहे कुछ भी पूछो तो बोलता है नहीं पता वो कौन थे मुझे पता चलना चाहिए आप टेंचन मतली जबाई हम है ना ढूंड लेंगे उन्होंने क्रिश्ण के ऊपर हात महीं डाला है मुझ पर डाला है अब वो चाहे कहीं का भी दादा क्यों नहों अगले आदे गंटे में वो मेरे सामने होना चाहिए यह समझ लो क्रिश्ण आपका आदमी है यह उन्हें पता नहीं होगा इसलिए मारा होगा घ आपके घर पहुंचने से पहले वो हरामी लोग आपके पैरों में पढ़े होंगे ठीक है बेटा क्रिश्णा के घर वालों को पैसों की जरूर्थ हो तो मुझसे मांगे ना चल रहे है हाई हाई है यह आपके लिए मेरी माँ है नमस्ति माजी मैं एश्वर्या हूं यही मुझे अस्पतार लाई थी अच्छा तुमने महरबानी की बेटी एक्चली मुझे आपको थैंक्स बोलना चाहिए कल वो क्या हुआ ना क्या हुआ था मेरी बहन भावना ओ हाई है नाइस टू मीट यू इनको तो जानत करीटी चाहिए क Name दूम्मा अजिफ माजी को लेकर घर जाओ क्या है चला हम लाटे चल시고 हम ठाण घाल एक लीचंटी चलो सब्सक्राइजियॉ अब कीजिए आप मेंसे को रुक सकता है बाकी सब बहार जाएए अब तुम्हां समझ में आया चलो, चलती हूं, ध्यान रखना, अच्छा विटी, भाई, ख्याल रखना महिया, बैठी है न, कोई बात नहीं, बहुत दर्द हो रहा है, नहीं, क्रिष्णा, मैंने आपको गलत समझाता, नहीं है, आप गलती मेरी से, आप जहां जाती है, मैं वहाँ चला आता, किसी से भी गलती हो सकती है, मुझे एक छोटा सा घाव भी हो जाए, तो मुझसे सहन नहीं होता, और ऐसे में, आपको इतने बड़े चाकू से, सोचकर ही डर लगता है, क्रिश्णा, आप से एक बात कहूं, मैं आपको जानती हूँ, इसलिए मैंने आपकी मदद के, लेकिन आप में और उन गुंडों में मुझे कोई फर्क नहीं दिखाई देता, आपको, आपकी हालत को देखकर, मुझे बहुत बुरा लग रहा है, उसी तरह, आपने, जिन्हें मारा, फैमिली वालों को, कितना बुरा लगा होगा, है ना? आपको इंप्रेस करने के लिए, आपके काम की जूटी तारिफ तो मैं नहीं कर सकती हूँ, वो इसलिए कि पापा ने परवरेशी असी दिये, जरा सोचिए क्रिशना, आपकी एक मा है, एक बहन है, जिम्मेदारिया है, मैं ये सब आपसे क्यों कह रही हूँ, मुझे भी नह नहीं पता, बताने का मन किया तो बता दिया, आप बदलोगे तो आपकी मा बहुत खुश होँगी, और बेहन को भी खुशी होगी, सब लोग बहुत खुश होँगे, इतना ही नहीं, मुझे भी बहुत खुशी होगी अंधेरा होने तक सिर्फ चिपसी खाते रहेंगे क्या, जो बोलना है जल्दी बोल मुझे खाना खाने जाना है यार, अबै चप देख क्रिश्ना, कोई लड़की आके अंग्रेजी में भाशर देकर गई तो भी भाई की नौकरी नहीं छोड़ सकते, कल को जब पेट में दाना नहीं होगा ना, तो लड़की खिलाएगी क्या, देख क्रिश्ना, भाई जी अच्छे हैं या बुरे हमें क्या, मगर आज तक हमें पैसे देकर पाला उसने, हम उसे भूल नहीं सकते, हो थामस, तो चुप रहेगा क्या, और कितने दिन तक भाई की तुकड़ों पर पलता रहेगा, कोई पूछे कि क्या काम करते हैं, तो क्या जब आप देंगे, कोई साला फोन करके इसे मारदो, उसे कारदो, इसे उड मैं करूँगा, मैं भी रहूंगा यार, मुझे सिर्फ खाना खिला ते रहा ना बस, तुम नोगों ने बोला तो मेरा भी वोट क्रिश्णा को, लीजिये, सर, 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 देखिये, तो, सर, बहुत अची किया हो, रुको ना, रुक जाओ, ना, एक निट, स्टॉप, स्टॉप, कहां जा रही हो, आईशू, एक मिनिट में आती हूं, है, कौझ आईशू, प्रिया, यह एक रिश्णा जी, सरी, कृष्णु गोपाल जी, यह एक मेरी कज़िये, एक रही हो रही है, चलना, रुक ना, ओही है, आईशू, मा को बहुत ले जाना यह दाड़ी बेट कर रहे है, आप यहीं पर रहें है एक मीनिट रोकना संजा करो एजफीन छूट रहे हैं लीजे रखिये ऊके आईशु आइशु अजी महां हूप एशु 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 क्या वा बेटा क्या बात है दर्वाजा भी खुला और तुम गुमसुम बैठी हुई हो क्या वा बेटा सर में दर्द है नहीं डादी बुखार है टैबलेट ले आता हूँ नहीं डादी एक कप गर्मा गरम कॉफी कॉफी चाहिए तुम्हें आई विल गेटी टेक मिनट रुको कॉफी है तो कॉफी कॉफी रेड़ी प्लासक वाली कॉफी दे रहे है अपनी बेटी के लिए ताजा कॉफी नहीं बना सकते क्या आप से कितनी बार कहा एक काम वाली को रख लो शारा कम खुदी करेंगे कूल कूल फ्रेश कॉफी चाहिए ने तुम्हें मैं अभी बनाता हूं दो मिनट दो डाड़ी अब क्या है बेटा डाड़ी आईए बैठिये क्या हुआ आज तो शायद में कुछ ज्यादा ही बोल गई बेटा तुम मेरी जान है बेटा तुम जितना भी बोलो मुझे खुशी ह होती है फिर भी जब तुम इतना सब कुछ बोल रही हो तो जरूर कुछ हुआ है वह म्यवाली आज भी मिला था क्या है है नहीं डाड़ी आज मुझे वह मवाली नहीं मिला था ओके कॉफी चाहिन हुन तुमें loh डाड़ी फ्रेश कॉफी यू मीन टू मिनेंट्स नेट तू मिनट्स अभिला हुआ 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 है एक्सक्यूज मी वह नहीं है वह मतलब वह मतलब कृष्णा कृष्ण गोपाल क्यों कोई के डील करवानी है क्या डील क्या वह कमीना हम तीनों को सडक पर ले आया और खुछ जाके डील करके नोट चाप रहा है और तुम्हें के क्रिश्णा विष्णा करके दिमाग खारी हो जाओ अपना काम करो वह गुंदा रासकल कहीं भी भाहर में जाए मुझे उससे क्या है मैं तो पागल की तरह हमेशा हर एक के मामले में टांगडा लेती हूं उस पर अगर गुश्णा है तो मुझे क्यों निकालते हो उस चीट की बारे में मैं क्यों बात करूं वह भी तुम्हारे साथ मेरा और उसका रिष्टा क्या है प्रिष्टा क्या है गाड़ी यूचीट कहां गए थे तुम किसे माड़ने गए थे बोलो मैंने किया गया है यूचीट हम सो सोरी आ है यूचीट रहाँ यह लोगों गए बस एक आधा प्लेट एक्स्ट्रा पर एलो क्या अबै जा चाफी नहीं है क्या वो क्या है ना जिन्दगी बसी फुट्पात पर खाना खारते रहें ना लाइफ में फस्टाइम अच्छे होटल में खाना खा रहा हूं इसलिए बस दो प्लेट्स पारसल ले लूं क्या अफकोस जितना चाहो ओर्डर कर लो ले लो ना थेंक यू ए घूर मत यार बीमार हो जाओंगा एक इनिट हाँ हालो हाँ हाँ डाड़ी वही फील्ड इंस्पेक्शन था ना तो मैं चलिया आई गाड़ी में जा रही थी ना इसलिए साइड में पार्क किया है मैंने ठीक है डाड़ी जल्दी आजाओंगी है भाई इडली नहीं चाहिए तो मुझे दे दो जब प्यार शुरू होता है न तो इस तरह का जूट बूलना पड़ता है ये तो मुझे नहीं पता लेकिन मैंने कभी अपने पिता से जूट नहीं बोला ये फर्स टाइम है मुझे बहुत बुरा लग रहा है मैंने माग को तो नहीं देखा मेरे पिता ही मेरे सब कुछ है बहुत प्यार करते हैं मुझसे क्रिश्ना आज मैंने अपने ड्याडी को जूट कहकर जो धोका दिया है उसकी वज़े तुम हो तुम पर जो विश्वास है वही वज़े है यह विश्वास मैं तूटने नहीं दूँगा प्रॉमिस ऐख अश्वदी आप नहीं खा रही है तो डूसा मैं ले लूं क्या ले लो अबसुष्वास की जाते है क्या क्यों एलो गुडिया सर कि गुडिया सर्ट लिजे ना सर बच्चे खुश हो जाएंगे लिजे ना सर एक के उपर एक फ्रीया सर काच निची कीजे ना सर लिजे ना कि अ किष्णा भाई ने देख लिया कि हड्डिया तोड़ते वक्तों शर्म नहीं है कि मैंनत करते वक्त क्यों घब रहे हैं कि अश्य एक एक बार भाई से मिल के हूँ किस लिए एक अच्छे इनसान बनना तुम्हें पसंद नहीं है या उन्हें मिलकर कोई नए डी लेने कहराथा है है ऐसा नहीं है मुश्किल वक्त में पर्सक्राइस मिशल्द आजा कि हो गहां जा रहे हो मुझे थोड़ा काम है बाद में मिलता हूं बहुत हो जाओंगी क्रिछ ना इक दोस्का जरूरी काम है मैं तुम्हें को मिलता हूं कहां ना शाम को मिलता हूं जाओ हालो हाप्रिया एक्स्क्यूज मी अभी अभी मैंने यहां किसी को ड्रॉप किया ना वो कहां आ उस तरफ चले गए उस तरफ मतलब उस तरफ यहां अब हिंडी बाजार की तरफ अरे क्या मस्तत इतली है यार आजकल धन्दा भी बहुत कम चल रहे रही हारे परेशान हो गई हूं किसी और को डूल लेते हैं कैसे ना चल रहनी रुख जा साला कमीना कहीं का साला चोस अरे जा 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 मुझे लूटेंगी क्या कहां भाग रहा है हां देर तरेको पैसे पुरा हम जैसों को दोका दे कर क्या मिलेगा तेरे का भाड में चांदी गंदी जगा थी वह फिकत्नी गंदी जगहा थी तुम्हें मुझे पर भरोसा नहीं है एश्यू अब बात को गुमाओ मत मेरे सवाल का जवाब दो वहां पर क्या काम था दोस्त को मिलने गया था वहां पर पर प्रिश्णा जूट मत बोलो एक तुंगरा खीच के कान के नीचे भाईया हाई एशिू हावयू आयमोके अ अस्मर्ष क्योंव लग रहे हो ओ बैया ने कुछ कढा क्या यह तो हमेशा है कुषन कुछ बोलते हैं भाया यहां क्यों आये हो ओ थामस ऐन की आ रहात है तुम है कैसे पता क्या है भाईया मैं हर रोज कॉलेज इसी रस्टे से जाती हुँ ना इसलिए एक आधबार यहां देखा था उन्हें कॉलेश का वक्त हो गया चलती हूं भावी भाईया की बातों का बुरा मत मानियेगा तो चल यहां का ख्याल रुखियेगा जा भी आप कि आप सुरी क्रिष्णा पर दौमस यहां क्यों रहता है दूसरे एरिये में किराया ज्यादा है यहां पर सिफ 200 रुपे हैं हां लेकिन ऐसी जगह पर कोई भी जगह वो क्या फरक पड़ता है हम अच्छे होने चाहिए अफ ओफ शुरू हो गए हालो मरने आई हूं मेरी शाद मेरे घर पे आज लड़के वाले आये हैं अपनी मन में तुम्हें बिठा कर उस घर में कैसे जाओंगी आपके लड़के आज आएगी भी या नहीं हां बस आती होगी अरे फोन करके देखो हाँ बेटा यही है मेरी बेटी आश्वरिया बहुत देर कर दी तुमने कहीं दूर गई थी क्या क्या है कि आफिस बहुत ही दूर है ट्रैफिक भी जादा रहता है साथ में यह पीक आउर्स भी है न वैसे आज संजे है करने के लिए ऐसा कोई खास काम तो नहीं होता यह शा हमारे जमाने में एक लड़के को एक लड़की के बगल में बिठा देते तो बहुत ही बड़ी पणिश्मेंट जैसे फीलिंग सी होती थी लेकिन आजकल डे नाइट बस, कॉफी दे, पब, बा, क्लब, डान्स, तिस्को, रेंडान्स काहर को जादा ही एंजॉय करते हैं हमें सवाल पूछ लिया तो चेंडरेशन गाप, कॉम्निकेशन प्रोब्लम कहकर हमें ही लेक्ष्य दे देते हैं नो मेडम हमारी आशो ऐसा परताव नहीं करते पट शी बड़ी ओपन प्रोब्लम चाहे इसने कोई भी गल्ती की हो अब ऑशन तक कर वा लिया हो तब लिए इस तरह लो लेवल की बात कौन सहेंगा अरे तुम जैसों की कैसी इज़त, गेट लॉस्ट आइसेट एव वैंकट, माइट फूट, एए चलिये न, क्या मूँ देख रहे हैं इनका प्लीज, प्लीज, रुख जाएगे मैडब, रुखे लो जाने दो, क्यों रुख रहे हो यह सब क्या है वैंकट, इस तरह रुडली बात करते हैं क्या जानते हो कितना बड़ा परिवार है उनका आहा, देख लिया मैने, मेरी बेटी किसी काम से बाहर गई, आने में थोड़ी देर क्या होई कि यह लोग इस तरह से बाते करने लगे वो भी एक औरत होकर, एक प्रोफेसर होकर, बॉय फ्रेंट के साथ घुमने गई थी क्या यह पूछ रही थी मेरी अश्यू को क्या तो जानता नहीं सॉरी डाडी ए बेटा, ए बेटा, तुम क्यों सॉरी बोल रही हो बेटा मैंने आपसे एक बात चुपाई है डाडी कौन सी बात? I'm in love with somebody जानती हो वो कौन है बेटी, थोड़े से पैसों के लिए लोगों की पिटाई करने वाला 3rd grade गुंडा है नहीं अंकल, वो मुझ पे अपनी जान चड़कता है क्या का? अपनी जान चड़कता है? तुम्हें कुछ हो गया तो तुम्हारे बाप का क्या होगा? वो अपनी जान देदेगे आइशो तेरे बाप ने तेरे लिए जिंदीगी कुर्बान कर दी बेटी उन्होंने एक पिता की तरह नहीं नौकर की तरह तुम्हारी सेवा की है आइम सॉरी डाडी आइम रेली सॉरी अगर आपको लगता है कि मैंने कोई भूल की है तो मुझे माफ कर दीजे अगर मम्मी भी होती तो वो भी मुझे इतना प्यार नहीं देती और मैं आपकी लाडली अपनी जिम्मेदार्य नहीं भूली हूँ डाडी आइम सॉरी लेकिन डाडी मुझे सुबह निकल कर शाम को पांच बजे आने वाला पती नहीं चाहिए ऐसा पती चाहिए जो सिर्फ मेरे लिए जिये ये शादी बच्चे इस नोट माइ इंटेंशन आई वाला आज कृष्णा मेरे लिए मेरी वज़े से बदल चुका है आइम सो हापी वो सच मुझ बहुत अच्छा है डाडी बेटा मैंने तुम्हारी भले ही रईसों की तरह परवरिश नहीं की मगर तुम्हें कभी कोई कमी नहीं होने दी मैं तो यह सोच रहा हूँ कि कहीं तुम्हारी जिंदगी बरभात नहों चाहिए नहीं डाडी कृष्णा अच्छा इंसान है आफ की तरह ही मेरा ख़याल रखेगा प्लीज डाडी प्लीज ओके कह दो ना डाडी देखो आप इंकार मत करना मैं उसे बहुत प्यार करती हूँ प्लीज डाडी प्लीज तुम्हारी खुशी में ही मेरी खुशी है बिटा अपनी बेटी की सिंदगी तुम अपने हाथों से बर्बाद कर रहे हो प्यार किसी को बर्बाद नहीं कर सकता लेकिन मुझे ये सब ठीक नहीं लग रहा है अब जमाना बदल गया भाई मेरी बेटी को तुम पर बहुत भारोसा है उसे कायम रखूँगा सर यकीन करूँ देखें सर मैं दो जुबान वाला इंसान नहीं हूँ फिर भी मैं आपके लिए कह रहा हूँ वादा निभाऊँगा सर थैंक यू बेटा आँटी हाई आँटी क्रिष्णा कहा है वो तो बाहर गया है बेटा मैं एक सर्प्राइज देना चाहती हूँ क्या बात है उसे एक अच्छी नौकरी मिल गई है आज के बाद उसे बाहर गूमने की ज़रूरत नहीं है आइंदा एसी रूम में बैच कर काम करेगा मेरे लिए लक्ष्मी से कम नहीं है तू कितनी अच्छी ख़बर लाई है तूने जब से इस घर में कदम रखा है सब कुछ अच्छा ही हो रहा है लेकिन क्रिष्णा नहीं है ना वो तो स्वामी के घर गया है और जाते-जाते थॉमस को भी साथ में लेकर जाने वाला है अच्छा ऐसा तो फिर में उससे वहीं जाकर मिल लूगी ओके बाई आंटी पागल हो गई हो क्या मेरी बहु पहली बार घर आई है उसके बर गंदा पानी फेक रही हो अकल नहीं है तुम्हें देखा नहीं बहन गल्ती हो गई पताने कहां कहां से आजाते हैं एशू तुम्हें यहां क्या कर रही हो जाओ यहां से चाओ तुम्हें यहां नहीं आना चाहिए था हुआ कर दो कर के दो segreg कि भाई आये हैं कि काम हो गया भाई कि कृष्णा कि मुझे एशु से मिलना होगा कि एशु से मिलना होगा आपने सच कहा था अंकल एक गुंडे से शादी करने के बाद घर की मान मर्यादा सब तबाह हो जाती है वो दो शादी के पहले ही तबाह हो गई कि डैडी को इस शादी के लिए मना करना चाहिए था अगर मुझसे कहते कि उससे शादी करोगी तो मैं मर जाओंगा तो मैं उसको भूल गई होती मुझे पता है डैडी मुझसे बहुत प्यार करते हैं मैंने बहुत गलत फैसला ले लिया था एशु कुछ भी नहीं हुआ दिखकर उसी मुहर्त में तेरी शादी करवाऊंगा नहीं अंकल अब मेरी जिंदगी में किसी और के लिए जगा नहीं है मेरे लिए डैडी है काफी है अच्छा हुआ कि उस गुंडे से शादी नहीं होई उससे शादी कर ली होती तो हर दिन नरक देखना पड़ता मुझे मेरे सर में बहुत दर्द है डैडी मुझे एक कप गरम कॉफी चाहिए फ्लासक वाली नहीं चाहिए मुझे आ फ्रेश कॉफी लाकर दीजे अंकल कहा है आप नहीं रुक दो भाई क्रिष्णा क्रिष्णा क्ये लुफ क्ये लुफ अरे क्या हो गया है क्या हुआ रहे एश्यू के पिता ने क्या हुआ जल्दी बोल फासी लगा ली यार क्रिष्णा क्रिष्णा क्रिश्न क्रिश्न सभूल अपने आपको सबकुस्टीक हो जाएगा it इम्मत से कामने कृष्णा इम्मत से कामने कृष्णा इस घर में एश्वरिया रहती है ना उलोग घर खाली करके चले गए अश्वरिया हाँ वाँ से अश्वरिया मैडम से कोई मिलने के लिए आया है सर जुरा इश्वरिया से मिलना था तुम उसे जैन से जीने नहीं दोगे क्या सर प्लीज सर घर पर भी गए थे पता चला आपने घर खाली कर दिया बस एक बर मिलना था सर किसलिए अभी तो पिता की मौद के सदमे से बाहर आई है उसे फिर से सब याद देलाना है क्या चलो दफाओ जाओ एए एक मिनिट सर प्लीज एक बर बुला दीजिए प्लीज सर तु यहां से दफाओ होता है यहां पुलिस को फोन करो ए रश्मी सर कॉल पॉलिस को फोन करो अब मेरा अपना कोई है तो यहीं है उन्हें भी मार दोगे क्या मैं भी तुम्हार ही हो तुम मेरे हो दफा हो जाओ अशू मेरी बात उसको प्लीज आशू देखो जो हो गया जो हुआ उसे बुरा सपना समझ कर भूल जाओ आशू क्या कहा तुम नहीं सपना आखें खुलने से पहले बेट कॉफी हाथ में लिए डाडी खड़े रहते थे वो सपना था ओफिस तक मेरे डाडी मेरा लंच बॉक्स लेकर आते थे वो भी सपना था छोड़ो यह सब बात है अब तो जगड़ा करने के लिए भी मेरे पास कोई नहीं बचा मुझे अ मेरे डाडी को मार दिया नहीं मैंने तुम्हारे डाडी को सच कह रहा हूं मुझे मत देखो ऐसे मत देखो ऐसे देखते हो तो मुझे डल लगता है मेरे डाडी की मौत आंखों के सामने आ जाती है क्रिष्णा, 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 क इसने वह बिस रूपिय हैं जितना भुला ता उतना ही डे रूभा और वी सर्भ निकला भाई के शल्डा भाई है जाधा बात नहीं करने का मीटरीगा निकाल जो इंटंड से भलजे रही हो जितना ही टुड रहो है इपांटो घर निकाला- record 00 g cp Guine00man जागे दिखात धे वतने वतने करने दिखाल पसे गाल पसे आदे यह रहींतो प्दीड़ी दिखाल हें शुवश्मा दो किay si लो किạ को अ we Christmas वे लु लु वे लु लु लव वे लु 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 लाई क्रिष्ण चोड़ दे क्रिष्ण चोड़ दे क्रिष्ण चोड़ दे क्रिष्ण चोड़ दे क्रिष्ण यह प्यार तो साला आरी की तरह होता है यह दो साला आते वक्त भी काटता है और जाते वक्त भी काटता है मगर एक ही एक ही फार के साला आते वक्त दर्द में भी खुशी देता है और जाते वक्त वो दर्द हर खुशी को जला देता है कौफी ले कृष्णा नहीं माँ थोड़ी से पी ले बिटा नहीं चाहिए बोला गाँ कृष्णा अच्छा यह सच्चाई की रहा पर चनने की किस्मत शाइद तेरे नसीब में नहीं है बिटा कृष्णा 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 तुने एस्पदाल का बिल भरा उसे बचाने की कुशिश की यह डिपार्टमेंट और उसके फैमिली को बता चलना चाहिए ठीक है फरार हुए प्रकाश को तो पुलिस मारी देगी हम पर सिंपथी आएगी पुलिस वाले एसे भी को कन्विंस करेंगे निकलो इसलिए कहता हूं कृष्णा तुमें मेरे साथ ही रहना चाहिए हमारे फिल्ड में ताकत वाला जीता है अकल वाला जीता है तुम में दोनों है तू आगे बढ़ेगा मेरी नौकरी मिल जाएगी तुम में तुम में तुम में जाएगी यहिए प्रिष्णा जोती प्रकाश जोती प्रकाश कौन है यहां तुम क्या चाहिए तुम्हें जवाब दो सवाल नहीं जोती प्रकाश कौन है मैं हूं वो प्रकाशो खियो वागव में हे गयो दूम्हें झाल झाल क्या नसीब लेके आया हूं यार हमेशे हिशु के सामने ही बुरा बन जातों जो हुआ अंज्णे में हुआ क्रिष्णा जाने या अंज्णे हो तो ग्याना कोई क्या कर सकता और स्टा जहुяжं गुरु दारू मत प्यों गुरु कि कृष्णा वही हुआ जो तुन्हें का था एसी पी ने अमारी बात मानकर खेस वापस ले लिया रुक जाओ अबैं रुक जाओ इसलिए तो मैं कहता हूं अपना कृष्णा अमारे साथ होना चाहिए कृष्णा तू अकेला मेरे साथ होगी आज मुझे बहुत खुशी हो रही है बहुत खुशी हो रही है वह इसलिए कि मेरा वसंद किसी लड़की से प्यार करता है सोचा था इस बुद्धु को पढ़ने लिखने के अलावा कुछ नहीं आता यह तो बड़ा सूर्मा निकला लड़की कौन है पता है तुम जि कल तक जो लड़का मेरे कंदे पर बैठता था आज आकर प्यार करता हूं शादी करवादों बोल रहा है इस खुशी का आप जश्ट में आते हैं चलो क्रिष्णा तू भी आजा नहीं मैं यहीं ठीक हूं क्यों रहे यहां लपड़ा हुआ इसके लिए अभी वसंत के लिए करना है ना आज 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 अलो हां बोलिये आधा कप कॉफी लिया शकर कम डागे आप बिल्कुल फिकर मत कीजिए आरे मैं हूं ना वो सब मैं देखनूंगा नमस्ते जी एश्वर्या नमस्ते बेटा क्या बात है मेरा बेटा वसंत आपकी बेटी को चाहने लगा है इसलिए इसलिए चार-पांच गुंडों को साथ लेकर हाथ मांगने के लिए हो क्या यही मेरे अपने अब क्या करूं मैं कि आप कुश्मत कीजिए चुप-चाप चले जाए हमारी लड़के की सगाई हो चुकी है सगाई हुई है ना शादी तो अभी बाकी है ना बाइसाब अंकल ऐसे थर्ड क्लास लोगों से क्या बात करना एशू तुम ज़रा चुप रहो बेटी देखिए इन बेकार की बातों ये कृष्णा ये भी गुंडा है यहाँ जो भी आया सब गुंडे है लेकिन मेरा बेटा वसंत वो वैसा नहीं है इसके उपर गुंडागीरी का साया तक नहीं पढ़ने दिया है मैंने उसने तो कुछ टाइपराइटर, कम्प्यूटर और नजाने क्या-क्या पढ़ाई की ह आप दोनों की शादी हो जाए तो विदेश या फिर अमेरिका वगर जाकर सेटल हो जाईए इस सब का मैं इंतिजाम करूंगा आप कुछ भी कहें लेकिन वो नहीं चलेगा चलेगा नहीं चलेगा बात की बात है पहले तो आपको मंजूर है क्या ये बताईए मैंने कहाना से मदद मांगने के लिए सैक्रों लोग इनकी चोकट पर खड़े होते हैं ऐसे भाई आज अपने बेटे के खातिर आपके घर आए हैं इनकार मत कीजिए देखिए ये शादी तो होकर रहेगी आपको मंजूर हो तो दुनों साथ में मुहृत निकालेंगे अगर ना कहेंगे तो मुहृत मैं निकालूंगा आप लड़की को लेकर आईए हूं बेटा कि तुम्हारी हिम्मत का मैं कायल हो गया चलता हूं एक और बॉतल मंगा क्रिश्णा बसकर क्रिश्णा चलो घर चलते हैं कौन सा कर्यार अब यहीं तो घर है भाई क्या है नक बारबंद करना है सब लोग चलेगा है वह भी तो बेटा है ना उसको भी भेज रहा हूं भाई साब आएंगे तो चिलाएंगे लाए चल बैट जाए प्रिश्णा भाई के फेलिंग से तेरा साब बढ़ा है गया है आँ एप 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 टू चुप जा बैट जा एप तो निकाजा मैं लेकर जाता हूं जा प्रिश चल कृष्णा घर चलते हैं चोड़ना यार मेरा मन नहीं कर रहा है क्रिश्णा किया हुआ दोस्त भाई बुला रहे है लो एक बर देखो इसको इस आलत में कहा जाएगा कल शुबा आएगा बोलो कोई अर्जंट काम है यह जाना यार जोड़ चल भाई बुला रहे हैं चल रहे बुड़ो भाई बुड़ो अगे आदनान लगा अगेव कर दो दो जो पूम्हां? कर दो जबादा खाया, कर दो यह को दो. कर दो जो जबादा। नहीं पॉलाना चोड़ दो इसे कि नौपाइप माँ भाई से बात करूंगा मगर कृष्णा जौए ऐसे एक निखलो जलो रहे हाँ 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 मुझे अच्छी तरह याद है अंकल यकीनन वही था उस दिन हम लोग एश्यू को देखने आये थे न उस दिन वहाँ आका जिसने फसाद किया था वही लड़का था उसी का एक गैंग भी है पता नहीं और क्या-क्या सैना होगा अरे मा तुम बिल्कुल फेकर मत कर मेरी मा बहुत जल्दी खबरा जाती है अंकल उसकी आपसे क्या दुश्मनी है कुट्य बिल्ली की दुश्मनी के बारे में कौन जानता है हम बस यही कह सकते हैं अरे भाई पुली स्टेशन में कदम रखने से इज़्जत जाती है ऐसा कहते हो फिर भी गुंडों से पंगा लेते हो हम अगर बिना वजय घर आके परिशान करेंगे तो चुप बेटेंगे अरे लेकिन वो रिष्टा लेकर आया थे तो इसमें हर्जी क्या है क्या प्रताप आप भी देखे लड़का बहुत अच्छा है बहुत ही डिसेंट है अब बिचारा उसको चाहता है तो उसे शादी करवा दीजिए देखे बेटे की भला ही चाते है ना जी हाँ यह क्या है प्रताप मैंने सुचा भी नहीं था कि आप ऐसी बात करेंगे हर रोज सुबह भाई के घर के सामने लोग कतार में लगते हैं उनके पास से हर महीने लोगों को पैसे मिलते हैं और पैसे लेकर लोग उनकी नौकरी करते हैं अब आप ही सोचिए इंगेजमेंट हुआ और लड़का अस्वताल पहुंच गया शादी के बारे में सोचोगे तो क्या होगा पुलीस वाली क्या कह रहे हैं सब ठीक हो जाएगा कहता है वो सब संभाल लेगा चलो पेटा चलो कि यह लीचे थैंक्स कृष्णा को आने में देर लगेगी वो आता ही होगा अब पावना है अब है गिलास पानी लाव अब मुझे तुमसे कुछ बात करनी है कर यह मैंने तुम्हारी बहन से बात की इंटेलिजेंट गल बहुत आगे जाएगी वो मुद्देब्याई है अब एश्यो की शादी करनी है उसके पिता की इच्छा पूरी करने की कोशिश की कुछ हो नहीं पा रहा है बेचारी उसकी किसमत खराब है उसकी कोई इच्छा पूरी नहीं होती पुलिस टेशन भी गया था कोई फाइदा नहीं हुआ निरा शोका लोटा देखो कृष्णा मुझे यह लड़ाई जखड़े वगर की आदत नहीं है मैं इससे बहुत डरता हूँ इसलिए तुम्हारे पास आया हूँ तुम ही मेरी मदद कर सकते हैं इसे रख लो यह क्या है आज के बाद एश्यू के रास्ते में कभी मत आना उसे तुमसे कोई तक्लीफ नहों इसमें एक लाक रुपए हैं अगर कम लगे तो और भी दे दूँगा जाहिए सर पहले ही पैसे तु रख लो क्रिश्णा आप यहां से चले जाहिए सर जाहिए देखो तुम चाहो तुम्हें तुम्हें माल डालूंगा अभी जाहिए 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 अरे मैं हूँ ना मैं समाल लूंगा मैं हूँ ना कृष्णा अरे क्या काम था हाँ ज्वेलर के पास जाकर उसे एडवांस देकर आजा भाई वसन के लिए कोई और लड़की देखो इसे छोड़े वह लड़की अच्छी नहीं है क्या ऐसा नहीं है भाई किसी और के साथ उसकी सगाई हो चुकिए इसलिए अरे सगाई रोकने के लिए तो मैंने बेजा था ना तुम्हें वहाँ पर वो तो करनी पाया अब वो सब रहने तो बेटा जो कह रहा हूं वो करो नहीं भाई मेरी बात मानिये ये शादी नहीं हो सकती क्यों रहे क्या हो गया तुम्हें क्या दिक्कत है उस लड़की को पसंद नहीं है अप्ना वसंद तो पसंद करता है ना दोनों की मंजूरी चाहिए ना भाई शादी के लिए शादी के बाद सब ठीक हो जाएगा नहीं भाई घर वाले तकलीफ में है न तो लड़की वह प्रेचरी वह उस लड़की को जानता है क्या तो फिर तू क्यों इतनी फिकर करता है जाके पहले बेरे काम निपता नहीं होगी क्या बोला यह शादी नहीं होगी क्यों रहे क्यों नहीं होगी शादी मैंने तो पच्चीस हजार रुपे लिए है उस लड़की की शादी उस लड़के के साथ कराने के लिए मैंने पैसे लिये हैं वादा किया है तू मेरे नीचे काम करने वाला है उनसे सुपारी लेगा तो वह भी मेरे खेलाफ आप इने तो कहा था कि मर्द को अपना वादा निवाना पिंचे हिए अब मैं बाहर से काम करूगा अब अलग होके काम करूगा कोई की है बीसमें आये तो सकती Finn लाओ मत भाई यह शादी मैं नहीं होना दूंगा दोस्तों के लिए क्रिश्णा हुँ मैं तुश्मनों के लिए तबाही यह शादी नहीं होगी यह मेरा वादा है दो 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 गश्मनों अंगिर नहीं मेरे साथ आओ के तो तकलीफ हो तुम्हें कोई बात महीं मेरी बात मानों हो डालूंगा मार दो मार दो ना अब देखो कृष्णा फ्रेंशिप कैसे कहते हमें नहीं पता लेकिन हमारे हर दुख में तुने साथ दिया है अब हम तुम्हें कैसे छोड़ सकते हैं तुम्हारे साथ कितनी सारी डील की है थोड़ी भी गरबर हो जाती तो मौत तै थी ऐसे हर मौके पर तुमने हमें बचाया तुमने ही तो बचाया है ना अब मार देना चाहते हो तो मार दो है कुछ फिए कटिंग की क वाई तो चाय के पैसे तुझे लिए हम तो पूरे कड के मैं सच कह रहा हूं मेरे पास कुछ भी नहीं है अभी नहीं खाऊंगा तो मैं मर जाऊंगा कृष्णा गरम भजी तल रहा है खाऊं क्या बहुत जल्दी देख मैं खाऊंगो यहाँ जल्दी देख कृष्णा लगता हम लोग रिस्क ले रहें देखो उन दोनों को दूसरे शहर भेज देते हैं उन दोनों की शादी करवाने का वादा किया है मैंने आज तक हम किसी और के लिए पसी ना बहते रहें प्यार के लिए दोबुन खुन बैजाए कोई हर्ज नहीं है एशू एशू रुख जाओ एशू यह यह क्यों मुझे इतनी तकलीफें दे रहे हो तुम मैंने क्या किया तुमसे प्यार करके मैंने अपने डैडी को खो दिया और अब कोई मेरा साथ निभाने आया है तो तुम उसे भी मार देना चाहते हो उनसे क्या दुश्मनी है तुमारी मैंने क्या कर रहे हैं तुम बता मुझे कुछ नहीं पता मैंने कुछ नहीं किया एशू मैं तुम्हारे पैर पढ़ती हूं प्लीज एशू मैंने कुछ मत कर यह लोग पत्थर के होते हैं उनके सामने आसु बहाने से क्या फाइदा यह लोग पैसों के लिए कुछ भी कर सकते हैं तुम चलो तुम इनकी जिन्दकी पर चलो बेटी तुम भी किस्ते रहें के उमीद कर रही थी वसन कहा मिलेगा भाई आपका बेटा भी मेरे बास है क्रिश्णा सुनो उस क्रिश्णा के पूरे खांदान को खत्म करना है मुझसे पंगा लेने वाले का क्या हश्र होता है उसे बता दो प्रक्राइब आपका अधान के अधान को तुम पहले जाओ यहां से सर प्लीज सर जिद मत कीजिए एशु की भलाई के लिए के रहा हूं चलो खड़ा मेरी बास समझ में यह थी क्या जो करना था कर चुके आप लोग अब क्या खाक अच्छा करोगे अच्छा कर लो इन सब को तुम ही समझाओ देखो तुम चाहती हो तो उस लड़के से शादी कर लो प्लीज प्लीज एशु मैं सच कह रहा हूं भाई कृष्णा के घर में कोई नहीं भाई कि कि क्रिश्णा वसंद कहा है जिंदगी और मौत के बीच में बैठा है उसकी जान बचाना अब आपकी जिम्मेदारी तू से छोड़ दे तू और तेरे घर वाले बच जाएंगे या फिर याद रख तेरे पूरे घर को शम्शान बना दूंगा जलती हुई आख के सामने उनके फेरे लगवा कर दिखा दूंगा भाई करके दिखा दूंगा माजी आप ही समझाये माजी वह आपकी बात मान लेंगे एशू तुम ही मान जाओ ना नहीं भाईया मैंने अब तक बहुत सहलिया है अब प्लीज यहां से चले जाए जाए इसने क्या का उटो चलो मैं नहीं जाओंगा शराफत की भाषा तुमारी समझ में नहीं आएगी ना प्रिया पॉलस को फोन करो जल्दी करो इससे जदा बात मत करना पानी मांगे तो दे देना चल रहे हैं इसको बहुत कर इसको बांद कर इसका कौरो तुम बांद कर छोड़ो चल मतले या रिलेक्स हो जा नमस्ते साब नमस्ते साथ तो दस बजे आएंगी कोई हल्प चाहिए तो बताईए नहीं चाहिए पांस सो रुपे लगेंगे सर गवा के साथ साथ शादी भी करवा दूँगा अपनी सर्विस एक तब टका टक है रे कान नहीं चाहिए नमस्ते सर शादी है क्या अकेले आए हो हजार रुपे दे दो लड़की भी ले आऊँगा और आपकी शादी भी अच्छे से करा दूँगा क्यों गुरु उदास लग रहे हो बगा के शादी कर रहे हो गवा चाहिए क्या चुब बेट वरना मार डालूँगा अरे नहीं चेहिए तो छोड़ो गुरु उसके लिए इतना अकड कि रहे हो हमारे इलाके में आके हमिसे पंगा लेते हो इतनी अकाड दिखाऊगे तो आने वाले लड़की भी भाग जाएगी अशो गुरु आसो ना गुरु अचो गुरु अचो गुरु इतनी ताकत देख चलो चलो गुरु शादी की पार्टी बोलकर चाकु छुवरा दिखा रहें गया है पैसे दे रहा हूं ना चुप चाप गाड़ी चला गुरु आई गाड़ी चला आप जीटे गुरुट ए क्रिष्णा मेरा बेटा कहा है पहले उस लड़के को भीजे या वसंद आजाएगा तु इसी वक्त वसंद को भेज़ेगा ज्यादा बात नहीं भाई वसंद चाहिए तो उसे भेज़ दो इसमें शादी की कपड़े पेहनो सर मैं शादी नहीं करूंगा सर प्लीज सर कपड़े पेहनो जाओ सर प्लीज मुझे छोड़ दो सर माल ढलूंगा जाओ जैसर बस हो गया हो कि बतमाश कहीं के तुम्हारा कभी भला नहीं होगा कभी नहीं होगा यह चुप अच्छा बैठे रहे वहीं आच्छा और बुरा क्या है मुझे मत समझा है यह पीछे देखे क्या चला रहा है आगे देखे चलाना क्या थे रहे रहे यार थोम्हस जाकी में के निकों बुला तुम जो कर रहे हो बहुद को भी पसंद नहीं है चुप सब्सक्राइब अरे मरना तो जाहिए निया कि रें हुद नहीं किक एुद्रा नहीं मिलेगा 건 और उसके अरेों तुम लोग क्या जानते हो लाएं तुम छुपोर जया तुम आशना कुछ को पोलr कृष्टा को पुलिस दया रष्ट किया टूम इंटन ही जानती हो ना सच्छ यह उसके जो उसके और है तुम नहीं जानती हैyesho तुम नहीं जानती कोई नहीं जानता कोई नहीं सब्सक्र Tier कैसा कट इन्वेटीशन कोई छूटा दोन से ज कर दाना डिया कर दो दोटू yarine क्रिष्णा, वह मदे क्रिष्णा, वह मदे क्रिष्णा, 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 ही जो हो इना, है है आय को जो जो एगन उना, हालना है कि वही कि जंखकी नह कि अ musicた झालना है पोलेष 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 जड़ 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 ऐवारे रखिष्ट कर दिशो जो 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 सकतार हो एil ही ऑ долларовıyla जो किषनैंज कोई ऑना फोरी मिज़स आसरओद कर दो चालत और हूई जो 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 जोू जो ऑंगा। बड़सा चामना फियोुबस तो जो जो नो भी खना फो dictator एशु तुम्हें यहां क्या कर रही हो जाओ यहां से चाहू तुम्हें यहां नहीं आना चाहिए था कृष्ना क्या तुम्साच के रहु पुरियो में, पापनियो में, पुरियो में खुरियो में छो नियंगे रहा है मतीय को तुम्साच के रहा है मतीय खांद से वाधर बैटिए, अभी भी देर नहीं होता रहा है यह वियुद पाप क्या इनले पाप मेने क्या कर दिया अनकर मेरे अधर वार है मैंने क्या अगना कियाfast इसी चोकरे नमुघाजा थाmost अब भाई बेज ए हम वहत पह.. आई,ठः लुकर एए एए आए! एए एए! भुझ हूच आए! झाल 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 कि अलो अंकल मैं बसंद बसंद मुझे तो बसंद बढ़ा कहां है तू तूम्हें कुछ हुआ तो नहीं ना तू ठीक तो आया ना तो आई रुको कुछ करिशना मैं हूँ माफ और कर्देश अर्कष्ण भाई से पंगले के बसंदू कि क्या को जो आ अज चोड़ीया क्रिश्णा मासे भाग यार को क्रिश्णा करिश मैं पाद करिशना enormous पॉलाद का सीना है हमारा हम हार मानने वाले नहीं है मेरे तल्वे चाटने वाला कुछता है तू मेरे पेटे को मारेगा आज उसी के हाथों से दफनाओंगा मैं तुझे मारा इसे घ झाँ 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 लुख झालाव जालाव इजवारा कर दो चालाव कर दो है। बारी, वारी, जहाँ करनों! तो पापा तुझे कुछ नहीं पता तेरा भाब कृष्णा को मार देगा मार दालेगा उसे क्रिष्णा ने क्या गल्ती की है क्या गल्ती की है एच्छो से प्यार करने क्या गलत था प्यार करने की तदा मौत है गया मेरे तल्वे चाटने वाले कुट्टे को पाला मैंने वह मुझा ही काटने को दोड़ा देवभाई क्या होती है और उसकी सजा क्या होती है यह दिखा कर बात में बात करता हूं प्यार करने वालों को मानना ही है तो दुनिया में कितने लोगों मानना परेगा मागा जान तो चली रही है मेरी जल्दी से मार दे मुझे क्रिष्णा अच्छा इंसान है माफ कर दो उसको दिमाग खरा वे क्या या मार उसे चोड़ दो भाई साथ में खाना खाया हमने माफ कर दी दियो सो अथारा सालों सो मैंने तुझे पाला पोस्रा है आज वो छे महींने पुराना कुट्ता स्यादा प्याला हो गया क्रिष्णा कृष्ना क्रिष्णा कृष्णा क्रिष्णा कृष्णा कृष्ण उभर ओ दी ने यासे मेरी घृती है यह सब अबसे बात करो प्लीजा कृष्णा मुझे से बात करो कृष्णा अब मैं कभी तुम से दूर नहीं जाओंगी मुझे मत देखो इश्यू मुझे से बात करो कृष्णा जाक टूमी गलती होगे मुझे नहीं कृष्णा प्यार करना गलब यह क्या कि अधिया कर दिया कृष्णा तुम उसे प्यार करता है तो मुझे क्यों नहीं बताए वेक्टा प्रिश्णा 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 कर दो कर दो कि अधिया कर दो कर दो कि अधिया का जाक प्रिश्णा ऑगवान नहीं हमें जुबान दी है दिल की बात बताने के लिए बातों को छुपायर रखोंगे तो इस तरह की गलत फाहभी होगी तुम्हें अब तुम्हारी प्रेमी का मिल गई एक अच्छी जिन्दगी मेरी खुशी हुई मुझे इतने समय तक तुम मेरे साथ था आज के बाद अपने घर वालों के साथ खुब खुश रहो बेटा अब चलता हूं बेहन जी चलता हूं अब मोटू अब शादी के लड़ू खाने के तयार हूं